So hello everyone, welcome back to my YouTube channel Set Time Bound Goal and this is Sandeep भैया। और guys mock one JoSAA mock one का रिजल्ट आ चुका है। अगर JOSAA Mock 1 का रिजल्ट आपको देखना है तो सबसे पहले आपको जोसा के वेबसाइट पे जाना होगा, यहाँ से लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के बाद आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। अब जैसे हमारी बच्ची है जिसको अभी मिला हुआ है एनआईटी कुरुक्षेत्रा में mechanical engineering, she was interested in mechanical, मतलब कोर ब्रांच आल्सो, तो अभी ये मैकेनिकल इंजीनियरिंग एनआईटी कुरुक्षेत्रा में मिला है फीमेल कैटेगरी से। अब क्या है कि आपको भी ऐसे पहले चेक करना है जाके, यहाँ पे आप जाओगे तो आपको मॉक अलॉटमेंट डिटेल देखने को मिल जाएगी, क्या मिला है, किस कैटेगरी से मिला है, लाइक that, ठीक है। अब क्या है कि कई लोग सोच रहे होंगे कि मुझे मिल गया क्या, तो नहीं भाई, ये तुम्हें ये जो है जस्ट एक मॉक है, मतलब ट्रायल है। ये इससे कहीं ये डिसाइड नहीं होता है कि तुम्हें यही मिलने वाला है या इससे बेकार मिलने वाला है। अभी क्या है कि मात्र एक सौ एक लाख पचपन बच्चों ने ही कल आठ तारीख तक ये भरा था, एक लाख पचपन बच्चों ने ही भरा था, ठीक है। अब उनके ये चॉइसेस भरे गए थे, तो उनमें जो टॉप के बच्चे थे उनके हिसाब से ये सबको मॉक अलॉटमेंट रिजल्ट आया है। हो सकता है कि एक्चुअल राउंड में तुम्हें इससे बेकार मिले, या ऐसा भी हो सकता है कि यही मिल जाए, लेकिन ये मिलने के चांस कम ही है क्योंकि नंबर ऑफ एंट्रीज अभी और बढ़ेंगी, ठीक है। तो हो सकता है कि इससे खराब मिले, लेकिन जोसा टोटली इस बात पर डिपेंड करता है कि आपने कितना बढ़िया चॉइस फिलिंग करी थी। जितना बढ़िया आप चॉइस फिलिंग करोगे उतना ज्यादा बढ़िया आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। और जोसा की चॉइस, चॉइस फिलिंग हमेशा सूझबूझ के साथ करना चाहिए, क्योंकि एक से लेके सिक्स राउंड तक सारा का सारा आपका इसी हिसाब से चलेगा, क्योंकि बीच में आप ना तो एडिट कर सकते हो ना ही मॉडिफाई कर सकते हो। कई लोगों को डर लग रहा है कि भैया आप क्या हम अपनी चॉइस फिलिंग को मॉडिफाई कर सकते हैं क्या? Yes, you can modify your choice filling, you can add, you can remove, you can do anything. Last date अट्ठाईस है, अट्ठाईस से पहले आपको जो करना है आप वो करो, कोई मसला नहीं है, कुछ नहीं जाने वाला है। तो क्या है कि आपका मॉक टू का रिजल्ट कल आने वाला है, तो आप चॉइस फिलिंग को प्योरली बहुत ही बढ़िया ढंग से करिएगा। मैं आपको फिर से बोल रहा हूं, सोच समझ के सूझबूझ के साथ करिएगा, काफी सारा डिटेल रिसर्च करके आप करिएगा। आपको अगर नहीं आ रहा हो तो आप हमसे पूछ लीजिए, हमारा प्लान भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, अभी भी टाइम है, लेट नहीं हुआ है। अट्ठाईस से पहले पहले आपको चॉइस फिलिंग भी करना है और चॉइस को वेरीफाई भी करना है। मॉक टू का रिजल्ट कल आने वाला है, तो कल से पहले पहले आप एक बार फिर से करके देखिए। जिन लोगों को मॉक टू में कोई रिजल्ट नहीं आया है उनको क्या करना चाहिए, मॉक वन में कुछ नहीं मिला है तो आपको क्या करना चाहिए, आपको सीधा तौर पे आपको अपने चॉइसेस और बढ़ाने चाहिए। मसला यह है कि अगर आपको मॉक वन में ही कुछ नहीं मिला अभी तो बच्चे भी कम थे, एक लाख पचपन हजार बच्चे ही बस बैठे थे, ठीक है। तो एक लाख पचपन हजार बच्चों में भी अगर आपको कुछ नहीं मिल रहा है तो अभी तो धीरे धीरे एंट्रीज और बढ़ेंगी, तो उसमें और कम चांस हो जाएगा आपको मिलने का, तो आपको थोड़ा सा चॉइस और बढ़ाना पड़ेगा। लेकिन मैं ये नहीं कह रहा है कि जो कॉलेज आपको नहीं लेना है आपको वो भी बढ़ाना है, नहीं नहीं, ऐसा काम मत करिएगा वरना आप फंस जाएंगे। आपको सिर्फ और सिर्फ वही कॉलेज बढ़ाना है जहां तक आप ले सकते हो। जोसा में नहीं मिलेगा तो सीसैब में लेंगे, कोई मसला नहीं है, क्योंकि सीसैब में चलो ठीक है हम चॉइस फिलिंग इस हिसाब से कर लेंगे कि हमें जो चाहिए वही मिले, अदरवाइज ना मिले, हम स्टेट में देख लेंगे। वरना अगर आपने जोसा में कुछ ले लिया जो आपको नहीं चाहिए और आप बाद में सीसैब में भी बैठ गए तो आपका पार्शियल एडमिशन फीस भी चला जाएगा, और अगर आप सीट छोड़ोगे तो जो सीट एक्सेप्टेंस फीस और फीस जमा कर रहे हो वो भी चला जाएगा। तो आपको ये सब नहीं करवाना है। आपको क्या करना है, जोसा में भी सिर्फ वही कॉलेज डालना है जो आप अवेल कर सकते हो, या आपको स्टेट में अगर कुछ मिल रहा है तो उससे बेटर ही आप यहाँ पे डाल के रखिएगा। ये नहीं कि जोसा है तो कुछ भी भर दिया, कबाड़ सबाड़ भर दिया और बाद में बोल रहे हैं कि भैया आप रिफंड चाहिए, लेकिन आपको अपने को सीसैब में भी बैठना है, तो ऐसा नुकसान आप मत करिएगा, ठीक है। जोसा में कुछ ट्रिक्स एंड ट्रिप्स होते हैं पैसे बचाने के, वो मैं आपके साथ डिस्कस करता रहूंगा। इसके लिए आप चैनल को फॉलो करिए, STBG अकेडमी, को, STBG अकेडमी को आप डाउनलोड करिए, सेट टाइम बाउंड को फॉलो करिए, और जो भी आपका मसला होगा I will try to solve you. किसको क्या मिला है Mock 1 में प्लीज कमेंट बॉक्स में बताएं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा एंड जय हिंद।